सूप्रभाद प्यारे बच्चो जैसा कि हम पिछले विडियो में अ, आ और इ सीख चुके हैं आज हम लिखना सीखेंगे इ इ इद इएक तो बच्चो आओ लिखना शुरू करें सबसे पहले आप दिनाख लिखें फर्स ब्लू लाइन से एक स्लेपिंग लाइन बनाए एक स्टैंडिंग लाइन एस की तरह गोल गुमाते हुए उसे थर्ड ब्लू लाइन तक टच करें और पीछे से टेल बना दे एकी मात्रा बनाने के लिए सी की तरह एक कर बनाए आओ फिर से लिखें स्लेपिंग लाइन स्टैंडिंग लाइन एस की तरह बनाते हुए उसे थर्ड ब्लू लाइन तक टच करें और पीछे से एक टेल बना दें एकी मात्रा बनाने के लिए सी की तरह एक कर बनाए ए-ए-ए-ख, ए-ए अंत में अपना नाम लिखें और आप के गय कारे का अभ्यास जरूर करें झाल झाल